Hello friends, welcome to my YouTube channel. So friend, आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं टॉपिक जिसका नाम है felix randal, जो कि जी एम हॉपकिंस के द्वारा लिखा गया है। सो, अगर इस पोएम से रिलेटेड क्वेश्चन क्रिटिकल एप्रिसिएशन का आता है तब आपको अपना आंसर पॉइंट्स के अकॉर्डिंग करना होता है, जिसमें पहला आपका जो पॉइंट है वो बनेगा इंट्रोडक्शन। और अगर बाई चांस इसके अलावा किसी भी तरीके से क्वेश्चन की वर्डिंग आती है तब आपको अपना आंसर डायरेक्ट पैराग्राफ बनाकर लिखना है, उसमें आपको पॉइंट्स नहीं बनाने हैं, लेकिन जो आंसर है वो सेम ही रहेगा। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप लिखोगे इंट्रोडक्शन। तो इंट्रोडक्शन में जो बातें लिखनी है वो अब हम डिस्कस करेंगे। The speaker of the poem is generally considered to be Hopkins himself. इस पोएम के जो स्पीकर हैं वो खुद पोइट जी एम हॉपकिंस ही हैं। Hopkins knew befriended and deliver the last sacraments to an ironsmith. Hopkins ने इस पोएम में अपना एक फ्रेंड जो कि एक आयरन स्मिथ है और जिनका नाम क्या है felix, उनको डिलीवर किया है लास्ट सैक्रीमेंट। सैक्रीमेंट का मीन्स होता है जैसे कि किसी की डेथ हो जाती है तो लास्ट में जो संस्कार किया जाता है उस तरीके से इन्होंने लास्ट सैक्रीमेंट किया है। Who was a member of his parish. और ये जो felix हैं ये कौन है, ये इन्हीं के जो पैरिश एक पादरी जो इलाका है, ठीक है, प्रीस्ट का, उसका एक मेंबर है। This ironsmith passed away from what was most likely. तो ये जो आयरन स्मिथ है जिनका नाम है felix, इनकी डेथ हो जाती है और किस कारण से डेथ होती है तो इनको एक बीमारी होती है जिसका नाम होता है पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, ठीक है, टीबी की बीमारी इनको होती है जिसके कारण felix की डेथ हो जाती है। इसके बाद अब आपको लिखना है यहाँ पर एक फिर से पॉइंट जिसका नाम बनेगा subject matter of the poem, या फिर आप समरी भी लिख सकते हो। The poem begins with the speaker dis-, uh, describe Randal as a large man made from a big bone mold. तो इस पोएम की स्टार्टिंग होती है, स्पीकर है जो वो felix randal के बारे में बताते हैं कि ये किस तरीके के थे, ठीक है। तो ये एक लार्ज मैन है, बिग बॉन्ड से बने हुए हैं, मीन्स इनकी पर्सनैलिटी कैसी है, इनकी लुकिंग कैसी है। His body has decayed over time from an unnamed illness caused by the fatal for disorder. लेकिन फिर क्या होता है कि इनको एक बीमारी हो जाती है और इस बीमारी के कारण इनकी जो बॉडी है वो धीरे-धीरे डिके होने लग जाती है। और humour fighting within his body, लेकिन इनके अंदर क्या है, एक ह्यूमर, एक मजाकिया, अ, कहते हैं ना बिहेवियर है, ठीक है, सेंस ऑफ ह्यूमर है, जिसके कारण वो अपनी इस बीमारी से लड़ने की कोशिश कर रहे थे। दिस सिकनेस ब्रोक हिम, लेकिन इनकी ये जो बीमारी है उन्होंने इन्हें तोड़ दिया। किसे? इनके फ्रेंड जिनका नाम था Felix Randal. And he curse himself for acquiring it, जिसके कारण इनके जो फ्रेंड है felix randal वो अपने आप को ही कर्स, यानी कि श-, कर्स का मीनिंग वैसे होता है श्राप, ठीक है, यहाँ पर वो अपने आप को ही बददुआएं देने लगे कि उनको कैसी बीमारी हो चुकी है, क्योंकि इस बीमारी को उस टाइम में फेस करना बहुत बड़ी बात थी। The speaker was able by anointing Felix to cure him for a time. तो यहाँ पर जो स्पीकर हैं वो कुछ टाइम के लिए अपने फ्रेंड felix के पास आते हैं और उसका इलाज करने की कोशिश करते हैं। But God has other plans, लेकिन जो भगवान है उन्होंने शायद कुछ ही चाहा, कुछ और चाहा होगा। मीन्स कि यहाँ पर जो जी एम हॉपकिंस हैं वो felix की हेल्प करना चाहते थे, उन्हें सही करना चाहते थे, उनकी बीमारी से उन्हें बाहर निकालना चाहते थे कि उनकी जो बीमारी है वो दूर हो जाए और felix सही हो जाए। लेकिन जो भगवान है उन्होंने कुछ और ही सोच रखा था। The speaker then takes three lines to describe how Felix illness create a bond between the two men. इसके बाद स्पीकर कहते हैं लास्ट की तीन लाइंस में कि किस तरीके से ये जो felix की इलनेस थी, बीमारी थी, इसके कारण इन दोनों पर्सन के बीच में, means G M Hopkins and Felix, इन दोनों के बीच में एक बॉन्ड क्रिएट हो गया and endeared them to one another, जिसके कारण ये एक दूसरे के लिए बहुत ज़्यादा, एक दूसरे के लिए खास बन गए। They are connected through tears and care, वो एक दूसरे की केयर करते थे, ठीक है। यहाँ पर जी एम हॉपकिंस हैं, उन्होंने इनकी बहुत ज़्यादा केयर की, इनका जो दुख देखकर उनके आंसू आ जाते थे। तो इस तरीके से जब वो साथ में रह रहे थे तो उनका एक बहुत ज़्यादा गहरा रिश्ता बन गया था। The final three line describe how as Felix was about to pass on. और लास्ट की जो थ्री लाइन्स है उसमें ये बताया गया है कि किस तरीके से जो felix है उनकी डेथ हो जाती है and immediately after he has gone, और जैसे ही वो चले जाते हैं उनकी डेथ हो जाती है, no one celebrate his life as a farrier like they should be. तो किसी के द्वारा सेलिब्रेट नहीं किया जाता है उनकी लाइफ को जैसा कि करना चाहिए था, क्योंकि वो एक फेरियर थे। He was the strongest of his peers. तो यहाँ पर जी एम हॉपकिंस है वो कहते हैं कि हमारा जितना भी एक पीयर ग्रुप था उसमें सबसे ज़्यादा जो स्ट्रॉन्गेस्ट पर्सन था वो felix ही था। And crafted the shoes for the strongest of the horses. और ये जो पर्सन है ये ही क्राफ्ट करता था हॉर्सेस के लिए सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग शूज़ क्राफ्ट करता था, बनाता था। This is the memory that the speaker leaves the reader. और ये जो मेमोरी थी ये स्पीकर ने, जी एम हॉपकिंस ने रीडर के लिए छोड़ी है। With and the one he is hoping will last. और ये चाहती हैं कि ये मेमोरी हमेशा के लिए रहे। मीन्स कि इन्होंने इनके बारे में पॉइंट्स लिखी जिसके थ्रू ये चाहती हैं कि जो felix randal है उन्हें हमेशा के लिए याद किया जाए। इसके बाद है writing style. Felix Randal by G M Hopkins is a sonnet, sonnet separated into two quatrain set of four lines. तो ये जो पोइम है इसमें क्या है कि total eight plus six fourteen lines हैं, जिसमें से जो एट लाइन्स हैं उनके क्या है टू टू के पेयर्स बने हुए हैं, फोर फोर लाइन्स के। यहाँ पर क्या है कि फोर लाइन का एक पेयर है, देन वापस फोर लाइन का एक पेयर है। तो इस तरीके से चार चार लाइन्स के दो पेयर हैं और ये जो चार लाइन्स का एक पेयर होता है उसे क्वार्ट्रेन कहते हैं। तो यहाँ पर ये कहा गया है कि दो क्वार्ट्रेन है, मीन्स चार चार लाइन्स के दो क्वार्ट्रेन, दो पैराग्राफ हैं and two tercet set of three lines. इसके साथ ही दो टर्सेंट है। टर्सेंट का क्या मीन्स होता है, एक सेट होता है थ्री लाइन का, तो यहाँ पर दो सेट है थ्री लाइन्स के। The sonnet come Conform to the traditional Petrarchan rhyme scheme. इसके साथ ही ये जो सोनेट है इसकी राइम स्कीम क्या है, तो A B B A A B B A for the last eight lines, यानी कि जो टू क्वार्टर्स हैं, यानी कि आठ लाइंस की जो राइम स्कीम है वो क्या है, A B B A A B B A. उसके बाद जो नेक्स्ट सिक्स लाइंस हैं, ठीक है, उसकी राइम स्कीम क्या है, C C D C C D. तो इस तरीके से ये आपकी पोइम है। होपफुली आपको ये जो पोइम है वो समझ में आ गई होगी। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, आपका डाउट दूर कर दिया जाएगा। इसके साथ ही अगर आपको कोई भी डाउट होता है किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, अगर आपको वीडियोस चाहिए जिसको आप पढ़ना चाहते हो, तो इसके लिए आप टेलीग्राम ग्रुप नई शुरुआत के नाम से बनाया गया है, उससे आप सर्च कर लीजिए एंड वहाँ पर आप मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। किसी भी टॉपिक पर अगर आपको वीडियोस चाहिए तो आप मुझे वहाँ पर बता सकते हो एंड उस टॉपिक से रिलेटेड वीडियोस बना दी जाएंगी। एंड इसके साथ ही अगर आप किसी भी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड हो तो आप मुझे सिलेबस, एग्ज़ाम की क्या डेट होती है वो, यूनिवर्सिटी, इस तरीके से आप मुझे डिटेल भेज सकते हो और मैं आपके लिए एक सेपरेट से प्लेलिस्ट भी बना दूंगी जिसमें आपको आपके यूनिवर्सिटी की हर एक वीडियोस मिल जाएंगी, जिससे कि आपको एक ही प्लेलिस्ट में सभी वीडियोस मिल जाने से बहुत ज़्यादा आसानी होगी उन सभी को पढ़ने की। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो like my video, subscribe my channel. Thank you friends for watching my video. Thank you.